आज सबसे पहले पंजाब की बात करेंगे। पंजाब से बेहद सनसनीखेज और चौंकाने वाली रिपोर्ट आई है।
प्रेज द लॉर्ड एवरीवन, सबको मेरी जय मसीह की। इस वीडियो को इस पेज पे दिखाने का सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि इस वीडियो में जो इंडिया टीवी वाले हैं वो ये बता रहे हैं कि जो मसीह लोग हैं, जो ईसाई लोग हैं, वो लोगों का धर्म परिवर्तन कराते हैं, और ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि कुछ लोग मसीह के नाम से विरोधता से ऐसे कुछ कर रहे हैं। इसलिए क्योंकि परमेश्वर की चाहत है, जैसे लिखा कि सब मनुष्य उद्धार पाएं और सत्य को भली बातें जानें। इसलिए जब आप इस वीडियो को अंत तक देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें क्या सच्चाई है। और मैं आशा करता हूँ कि हम सबकी एक ही चाहत है कि लोग सत्य को जानें, इसलिए इस वीडियो को स्पेस के दिखाने का यही उद्देश्य है। जब आप पूरी वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा। ओके, गॉड ब्लेस यू, हमेशा आपको आशीष।
पंजाब से चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आई है। चौंकाने वाली रिपोर्ट, चौंकाने वाली रिपोर्ट। ये रिपोर्ट क्या हो सकता है? क्या किसी आतंकवादी हमला का रिपोर्ट है? क्या किसी मर्डर केस है? क्या है ये रिपोर्ट? दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद हमको पता चला कि ये रिपोर्ट कुछ नहीं है। ये रिपोर्ट क्रिश्चियन लोगों का सुसमाचार फैलाने का एक वीडियो है। एक गांव में क्रिश्चियन लोग सुसमाचार प्रचार कर रहे थे। आप कह सकते हैं अपना धर्म को प्रचार कर रहे थे, अपना धर्म ग्रंथों बाइबल के बारे में लोगों को बता रहे थे। और वो अ, काम को एक इंसान ने वीडियो बना के इंडिया टीवी को भेज दिया और इंडिया टीवी वाले कह रहे हैं कि चौंकाने वाली रिपोर्ट। अभी ईसाई लोग अपना धर्म प्रचार करना इंडिया में चौंकाने वाली बात बन गया कब से? देखिए, हिंदू लोग भी अपना धर्म प्रचार कर रहे हैं, भगवत गीता को मेन रोड में लोगों को बांट रहे हैं।
Can I have few seconds, please? We are spreading books. Hello, sir. Hare Krishna.
क्या हम भी ईसाई लोग भी ये कहेंगे कि भगवत गीता बांटना एक चौंकाने वाली रिपोर्ट? क्या सिर्फ हिंदुओं के लिए इंडिया में अधिकार है धर्म प्रचार करना? कब से कौन सा भगवान कौन सा धर्म ग्रंथ में लिखा है हिंदुओं का धर्म ग्रंथ को बांटो? लेकिन यीशु मसीह बाइबल के अंदर कहते हैं कि सुसमाचार प्रचार करो। यीशु ने उसके पास आकर कहा, स्वर्ग और पृथ्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है, इसलिए तुम जाकर सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो।
और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्ञा दी है मानना सिखाओ, और देखो मैं जगत के अंत तक सदैव तुम्हारे संग हूं। अभी वो सुसमाचार को तुम जैसे लोग कह रहे हैं चौंकाने वाली रिपोर्ट, यानी बैड न्यूज, गुड न्यूज को बैड न्यूज कह रहे हैं। लेकिन समय आएगा आपको सब कुछ पता चल जाएगा उस टाइम पे, अंत के समय में।
पता यह चला कि पिछले कुछ दिनों से पंजाब में धर्म परिवर्तन के नाम पर तनाव क्रिएट करने की कोशिश हो रही है।
पंजाब में धर्म परिवर्तन के नाम पर तनाव क्रिएट किया जा रहा है। तनाव का मतलब है टेंशन, टेंशन क्रिएट किया जा रहा है, यानी आपस में लड़ने की काम कर रहे हैं ईसाई लोग धर्म परिवर्तन का काम करके। ये कौन कह रहा है? रजत शर्मा, इंडिया टीवी का एंकर। लेकिन बहुत सारे बड़े-बड़े अच्छे लोगों को पता है कि पंजाब में कोई टेंशन नहीं है, लोग आपस मिलकर रहते हैं। एग्जाम्पल हम देखेंगे तो अरविंद केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल जब क्रिसमस के समय में गए थे पंजाब, तो उनको पता चला कि पंजाब में किस प्रकार लोग हिंदू, ईसाई, सिख मिलके रहते हैं। देखिए इस वीडियो को।
हालेलुया। आज इतनी भारी संख्या में आप सब लोग जो आए हैं, मैं देख रहा हूं यहाँ पे हिंदू हैं बहुत बड़ी संख्या में, यहाँ पे सिख हैं बहुत बड़ी संख्या में, यहाँ पे कुछ मुस्लिम भाई भी हैं और यहाँ पे क्रिश्चियन भाई भी हैं। यही तो अपने पंजाब की खूबसूरती है, जो भी सभी धर्मों का, सभी जातियों का अपना भाईचारा है। और पंजाब के तीन करोड़ पंजाबी धर्म और जाति से ऊपर उठ के एक मुट्ठी की तरह एक साथ मिलके पंजाब में रहते हैं। ये पंजाब की सबसे बड़ी खूबसूरती है।
देखिए, सोचने वाली बात यह है, समझने वाली बात यह है, धर्म परिवर्तन के बारे में सिर्फ गोदी मीडिया वाले ही रिपोर्ट बनाते हैं धर्म परिवर्तन के खिलाफ, यानी क्रिश्चियन लोगों का जो धर्म प्रचार के खिलाफ इन लोगों ने वीडियोस बनाते हैं। बाकी एनडीटीवी वालों को पता नहीं धर्म परिवर्तन के बारे में क्या, कौन धर्म परिवर्तन कर रहा है, धर्म परिवर्तन किस प्रकार होना चाहिए, एनडीटीवी वालों को ज्ञान नहीं है, इसलिए नहीं दिखा रहे हैं। लेकिन सोचने वाली बात है, एनडीटीवी वालों को अवार्ड मिल रहा है, इसका मतलब एनडीटीवी वाले ने जो काम कर रहे हैं सोच के समझ के कर रहे हैं, यानी धर्म परिवर्तन का कुछ बात ही नहीं, लोग धर्म प्रचार कर रहे हैं और वो प्रचार को सुन के लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं। अच्छा लग रहा है इन लोगों को, इसलिए लोग यीशु मसीह को विश्वास कर रहे हैं। ये कोई धर्म परिवर्तन नहीं है। इसलिए भले भाले अच्छे लोग एनडीटीवी वाले कभी भी धर्म परिवर्तन के विरोध में, यानी ईसाई लोगों का धर्म प्रचार के विरोध में न्यूज नहीं बना रहे। बहुत सारे लोग कहेंगे कि एनडीटीवी वाले ईसाई लोग, एनडीटीवी वाले ईसाई नहीं हैं, देश के ईमानदार पत्रकारी है। ईमानदार पत्रकार कभी भी एक धर्म को सपोर्ट करके दूसरे धर्म के खिलाफ न्यूज नहीं बनाते हैं। हर धर्म को बराबर देखते हैं। यानी हिंदू धर्म प्रचार करे तो सही, ईसाई लोग प्रचार करे तो गलत। यानी टेंशन वाली बात, बैड न्यूज, सनसनी घटना, दुखद घटना, चौंकाने वाली घटना इस प्रकार नहीं पेश करते हैं। उनको पता है ईसाई लोग प्रचार कर सकते हैं, भारत के संविधान उनको आजादी देता है।
सिख समुदाय के लोगों को, सिख नौजवानों को बहला फुसलाकर, लालच देकर उनका धर्म बदलवाने की कोशिश की जा रही है। उन्हें सिख से क्रिश्चियन बनाने का अभियान चलाया जा रहा है।
अभी देखिए इन लोगों ने जिस प्रकार हिंदू नौजवानों को, हिंदू लोगों को भड़का रहे हैं, उस्का रहे हैं क्रिश्चियन लोगों के खिलाफ काम करने के लिए, वैसे अभी सिख लोगों को भी भड़काने के लिए, उस्काने के लिए कोशिश कर रहे हैं, जो कि हर एक सिख समाज के लोगों को समझना चाहिए। इन लोग ने भाईचारा की बात कर रहे हैं, लेकिन भाईचारा को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं और ईसाई लोगों को एक विदेशी धर्म लोग, विदेशी लोग करके इंडिया में पेश करने के लिए कोशिश कर रहे हैं।
वो बसों में बैठकर गाँव में पहुँचते हैं और फिर घर घर जाकर क्रिश्चियनिटी की बातें करते हैं, लोगों को समझाते हैं कि ईसाई बनने से कितना फायदा होगा।
अब इन लोगों के हिसाब से क्रिश्चियन लोग अपने क्रिश्चियनिटी के बारे में लोगों के साथ, दूसरे लोगों के साथ बातचीत नहीं कर सकते हैं। यीशु मसीह क्या आतंकी ग्रुप का लीडर है? यीशु मसीह का जो टीचिंग को फॉलो करके इंडिया को आजादी किया गया महात्मा गांधी के द्वारा, ये बात को याद रखना। और कहीं ना कहीं पे यीशु मसीह का जो प्रचार को, यीशु मसीह का जो शिक्षा को एक बुरी खबर, एक सनसनी घटना, दुखद खबर, चौंकाने वाली घटना इस प्रकार पेश नहीं करना।
किसी को पैसे देने का वादा करते हैं तो किसी को कनाडा और अमेरिका जाकर बसाने का वादा करते हैं।
एक भी वीडियो क्लिप इन लोगों के पास नहीं जहाँ पे एक पास्टर, एक मिशनरी लोगों को बहका रहा है कि पैसा देने का वादा कर रहा है, अमेरिका जाके बसाने का वादा कर रहा है। एक भी वीडियो क्लिप बनाना चाहिए ना, जैसे कि ईसाई लोग गाँव में प्रचार करने के समय में उन लोगों को मना करने का वीडियो बना सकते हैं, तो ईसाई लोग बाधा करने का वीडियो भी बना सकते हैं। इस पूरे न्यूज में कहीं पे भी ईसाई लोगों का उस प्रकार बहकाने का वीडियो इन लोगों के पास नहीं है और ईसाई लोग कभी भी लोगों को पैसा लालच नहीं दे रहे हैं। अगर पैसों को देख के लोग पैसों का लालच में आके ईसाई धर्म को अपना रहे हैं तो वे हिंदू नहीं, सिख नहीं, ईसाई नहीं, वे पैसों का गुलामी है। पैसों के लिए इन लोग ने सब कुछ कर सकते हैं। अभी वो वीडियो को हम देखेंगे जिस वीडियो को रजत शर्मा ने कह रहे थे कि चौंकाने वाली न्यूज, जो कि चौंकाने वाली न्यूज नहीं है, ईसाई लोगों को गांव से बाहर निकाला गया, ईसाई लोगों को ईसाई धर्म को वहां प्रचार करने नहीं दिया गया। तो ईसाई धर्म को प्रचार करने के लिए मना किया गया एक गांव में।
ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ।
सबसे पहली बात तो यह धर्म परिवर्तन नहीं है, धर्म प्रचार है। अगर किसी इंसान ने धर्म प्रचार को रोकता है तो उनको लॉ के बारे में पता नहीं, संविधान के बारे में पता नहीं। इन लोगों ने क्यों इस प्रकार कर रहे हैं? क्योंकि धर्म प्रचार करने के लिए इन लोगों के धर्म ग्रंथ में सिखाया नहीं गया है। लेकिन ईसाई लोगों का जो धर्म ग्रंथ बाइबल के अंदर पूरी तरह मेन पॉइंट है जो कि धर्म प्रचार करना, और इसीलिए ही भारत के संविधान आर्टिकल 25 में ईसाई लोगों को सपोर्ट करते हुए ही लिखा गया है कि किसी भी धर्म को इंडिया में प्रचार प्रसार किया जा सकता है। लोग यीशु मसीह का प्रचार को क्यों डर रहे हैं? यीशु मसीह का प्रचार को रोकने के लिए कोशिश क्यों कर रहे हैं? लोग नहीं डर रहे हैं, बल्कि शैतान डर रहा है और शैतान इन लोगों के द्वारा काम कर रहा है। अभी देखिए, क्या आप जिस प्रकार यीशु मसीह का प्रचार को इग्नोर कर रहे हैं, यानी यीशु मसीह का प्रचार को मना कर रहे हैं अपने गांव में, ठीक वैसे ही क्या आप ईसाई हॉस्पिटल में अपने आप को ट्रीटमेंट करने के लिए मना करेंगे? किसी एक ईसाई डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट कर रहा है तो आप मना करेंगे? ये यीशु मसीह का चेला है, ये क्रिश्चियन, अ, डॉक्टर है? कभी नहीं। हर एक चीज जो ईसाई लोग बनाते हैं उन सारे चीजों को तुम जैसे लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन जब यीशु मसीह का वचन आता है तो मना कर रहे हैं। सब कुछ इस्तेमाल करो, लेकिन यीशु मसीह का वचन को बिल्कुल इस्तेमाल मत करो। ये कोई इंसान का चालाकी नहीं है, बल्कि ये शैतान का चाल है। कहीं ना कहीं पे इंडिया में ईसाई लोगों का धर्म प्रचार को एक बहुत बड़ा अपराध के रूप में लोगों के सामने दिखाने के लिए न्यूज वाले ने कोशिश कर रहे हैं। पूरे के पूरे न्यूज वाले नहीं, कई सारे न्यूज वाले हैं जिन लोगों ने किसी एक पर्टिकुलर सरकार के लिए काम कर रहे हैं और इन लोगों का धर्म से और भगवान से, परमेश्वर से कुछ भी लेना देना नहीं है। इन लोग ने अपना अपना टीआरपी को बढ़ाने के लिए इस प्रकार काम कर रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो को आप बहुत मात्रा में शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो के बारे में जरूर कमेंट में बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। पंजाब से अगर किसी भाई और बहन इस वीडियो को देख रहे हैं तो पंजाब का हालत, क्रिश्चियन लोगों का जो धर्म परिवर्तन का जो इस झूठ झूठ आरोप है, इस झूठे आरोप के बारे में आपका क्या कहना जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको जय मसीह की, प्रेज़ the Lord.